ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों 18 मार्च 2023 यानी कि शनिवार के दिन पापमोचनी एकादशी का व्रत रखा जाएगा। चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की जो एकादशी होती है उसे पापमोचनी एकादशी कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस एकादशी का व्रत धारण करने से या फिर बिना व्रत किए भी भगवान श्री हरि विष्णु जो कि जगत के पालनहार हैं, उनकी पूजा आराधना करने से समस्त प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है और समस्त प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इसके साथ ही जाने अनजाने में किए गए जो पाप कर्म होते हैं, कायिक, वाचिक, मानसिक, चाहे इस जन्म के हों या फिर पूर्व जन्म के हों, समस्त प्रकार के पाप कर्मों से मुक्ति मिल जाती है। और इसलिए चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को पापमोचनी एकादशी का नाम शास्त्रों में दिया गया है। अब देखिए, वैसे तो पापमोचनी एकादशी वैसे भी अपने आप में एक श्रेष्ठ मुहूर्त है, श्रेष्ठ दिन है और बहुत ही श्रेष्ठ और पवित्र तिथि है, लेकिन इस शुभ दिन पर अगर कोई भी शुभ योग लग जाता है तो इसका प्रभाव और भी अधिक हो जाता है। तो देखिए, इस बार की जो एकादशी है पापमोचनी एकादशी, इस दिन कई सारे शुभ योगों का संयोग हमें प्राप्त हो रहा है। और इस शुभ योग में अगर आप पूजा पाठ करते हैं, व्रत धारण करते हैं, दान करते हैं या कोई भी मंत्र जप करते हैं, कोई छोटा सा भी उपाय करते हैं, तो उसका प्रभाव आपको बहुत अधिक प्राप्त होता है, या यूं कहा जाए कि कई गुना होकर प्राप्त होता है। तो ऐसे में हमारी पूजा बहुत शीघ्र फलीभूत होती है और हमारी मनोकामना बहुत शीघ्र पूर्ण हो जाती है। तो आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि कौन-कौन से शुभ योगों का संयोग हमें इस एकादशी पर प्राप्त हो रहा है और इन शुभ योगों का लाभ आपको किस प्रकार से प्राप्त होगा, कौन सा उपाय आप कर सकते हैं, किस प्रकार से पूजा पाठ करें, मतलब कौन से ऐसे कार्य करें जिससे कि आपकी मनोकामना बहुत शीघ्र पूर्ण हो और कई गुना पुण्य फल आप संचित कर पाएं। तो आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। पारण के शुभ मुहूर्त के साथ ही आपको बहुत सारे शुभ मुहूर्त जो आपको प्राप्त हो रहे हैं उसके बारे में भी जानकारी मिलेगी और आज हमें कौन सा उपाय करना चाहिए जिससे कि आपकी कोई भी मनोकामना पूर्ण हो, इसके बारे में भी संपूर्ण जानकारी आपको शेयर करने वाली हूँ। इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। ये एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या कोई विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। बात करते हैं सबसे पहले एकादशी के शुभ मुहूर्त के बारे में। देखिए, पापमोचनी एकादशी की तिथि प्रारंभ हो रही है 17 मार्च को दोपहर में दो बजकर आठ मिनट पर और एकादशी तिथि समाप्त होगी 18 मार्च को सुबह ग्यारह बजकर चौदह मिनट पर।
ऐसे में हम सूर्योदयकालीन तिथि के अनुसार 18 मार्च 2023 यानी कि शनिवार के दिन एकादशी का व्रत धारण कर रहे हैं। और बात करें पारण के शुभ मुहूर्त के बारे में, उससे पहले जानते हैं द्वादशी तिथि का शुभ मुहूर्त क्या है। द्वादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी 18 मार्च को सुबह ग्यारह बजकर चौदह मिनट पर और द्वादशी तिथि समाप्त हो रही है 19 मार्च को सुबह आठ बजकर सात मिनट पर। और व्रत खोलने का यानी कि पारण खोलने का शुभ मुहूर्त सूर्योदय के बाद ही होता है, तो 19 मार्च को सूर्योदय काल का समय रहेगा सुबह छह बजकर सैंतीस मिनट तक। और इसके बाद आप पारण कर सकते हैं, मतलब 19 मार्च को सुबह सूर्योदय के बाद यानी कि सुबह छह बजकर सैंतीस मिनट से सुबह आठ बजकर सात मिनट तक अपने व्रत का पारण जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद त्रयोदशी तिथि लग जाएगी। और शास्त्रों के अनुसार एकादशी व्रत का पारण कभी भी त्रयोदशी तिथि में नहीं करना चाहिए, इसे पाप के समान माना गया है। तो पारण के शुभ मुहूर्त का ध्यान आपको जरूर रखना है, क्योंकि अगर आप शुभ मुहूर्त में पारण करेंगे तभी आपके व्रत का संपूर्ण फल आपको प्राप्त होगा। और अब जानते हैं कि एकादशी के दिन कौन सा शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त हो रहा है। देखिए, सबसे पहले तो अभिजीत मुहूर्त का समय नोट कर लीजिए। अभिजीत मुहूर्त रहेगा दोपहर में बारह बजकर ग्यारह मिनट से दोपहर में बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक। कोई भी नया कार्य करना चाहते हैं या फिर पूजा आराधना करना चाहते हैं तो कोई भी शुभ कार्य जिसका फल आप दीर्घकाल तक प्राप्त करना चाहते हैं वो अभिजीत मुहूर्त में शुरू करना चाहिए। ये अभिजीत मुहूर्त हरि को अति प्रिय होता है। और शिव योग का समय रहेगा 18 मार्च को सुबह तीन बजकर तैंतीस मिनट से रात्रि ग्यारह बजकर तिरपन मिनट तक, मतलब पूरे दिन और पूरी रात्रि 18 मार्च को शिव योग रहेगा। और इसके बाद सिद्ध योग का प्रारंभ हो जाएगा। और हाँ, सबसे जो महत्वपूर्ण योग इस दिन लग रहे हैं वो है सर्वार्थ सिद्धि योग और द्विपुष्कर योग। सर्वार्थ सिद्धि योग आप सभी जानते हैं, मैं हमेशा ही लगभग वर्णन करती हूँ सर्वार्थ सिद्धि योग के बारे में। शास्त्रों के अनुसार इस समय में अगर हम कोई भी कार्य करते हैं तो निश्चित ही उसमें सफलता की प्राप्ति होती है, सिद्धि की प्राप्ति होती है। और द्विपुष्कर योग एक ऐसा योग होता है जिस समय में अगर आप कोई भी कार्य करते हैं तो उसका दुगना फल आपको प्राप्त होता है। जैसे कि अगर आप कोई भी पूजा पाठ कर रहे हैं, कोई मंत्र जप कर रहे हैं या कोई भी दान देते हैं या कोई भी धर्म करते हैं तो उसका दुगना फल आपको प्राप्त होता है अगर आप द्विपुष्कर योग में करते हैं तो। मतलब द्विपुष्कर योग में किया गया जो भी कार्य होता है उससे हमें दुगना लाभ प्राप्त होता है। तो सर्वार्थ सिद्धि योग प्रारंभ हो रहा है 18 मार्च को सुबह दो बजकर छियालीस मिनट पर और सर्वार्थ सिद्धि योग समाप्त हो रहा है 19 मार्च को सुबह बारह बजकर उनतीस मिनट पर। और द्विपुष्कर योग प्रारंभ हो रहा है 19 मार्च को सुबह बारह बजकर उनतीस मिनट पर और समाप्त होगा 19 मार्च को ही सुबह आठ बजकर सात मिनट पर। तो देखिए, द्विपुष्कर योग वैसे तो रात्रि में लग रहा है और सुबह समाप्त हो जाएगा, मतलब आपका पारण और जो आप दान करेंगे वो आप द्विपुष्कर योग में करेंगे। जो आप पूजा आराधना सुबह की करते हैं द्वादशी तिथि में, यानी कि जो द्वादशी तिथि में पारण के वक्त जो हम पूजा आराधना करते हैं, मंत्र जप करते हैं या फिर दान देते हैं अपने भोजन करने से पहले, किसी गाय को आप जो भी भोजन कराते हैं या चींटियों के निमित्त भोजन इत्यादि करेंगे, ये आप द्विपुष्कर योग में कर रहे हैं।
तो आपके किए गए जो भी शुभ कर्म होंगे उसका फल आपको दुगना प्राप्त होगा। तो अब देखिए, जो भक्त व्रत करते हैं एकादशी का, वो तो सुबह उठेंगे, ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करेंगे, पूजा आराधना सब कुछ उस समय कर लेते हैं, मतलब दान वगैरह सब हम आठ बजकर सात मिनट से पहले ही करेंगे, तो द्विपुष्कर योग में हम कर रहे हैं तो हमें लाभ उसका दुगना प्राप्त होगा। लेकिन जो भी भक्त एकादशी का व्रत नहीं करते हैं वो भी अगर द्विपुष्कर योग का लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो प्रयास कीजिए कि सुबह आप जल्दी उठकर स्नान कर लें रविवार के दिन, मतलब 19 मार्च के दिन, और स्नान इत्यादि करके भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें, पूजा आराधना करें, मंत्रों का जप यथासंभव करने की कोशिश करें। और मान लीजिए कि आप व्रत नहीं भी करते हैं तो भी पूरा प्रयास कीजिए कि कुछ न कुछ दान अवश्य करें। किसी गाय को आप चाहें तो रोटी खिला सकते हैं, किसी धर्म स्थान में कुछ वस्तुएं दान कर सकते हैं, अन्न का, धन का, वस्त्र का, जो भी आपसे संभव हो कुछ न कुछ दान अवश्य कर लीजिए। तो अगर आप ये शुभ कर्म करते हैं तो द्विपुष्कर योग का लाभ आपको प्राप्त होगा। और हाँ, एकादशी के दिन तो पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग है, तो एकादशी के दिन पूजा आराधना सभी भक्तों को जरूर करना चाहिए। और Papmochani Ekadashi Ki Puja Vidhi क्या होती है, Vrat Ke Niyam क्या होते हैं, इसके बारे में चैनल पर वीडियो अपलोड हो चुकी है। अगर आपने अभी तक उसे नहीं देखा है तो जरूर देख लीजिए। और अब बात करते हैं कि इस दिन आपको कौन सा उपाय करना है। देखिए, शनिवारी एकादशी है, तो सबसे पहले जैसे कि आप भगवान श्री विष्णु की पूजा अपने घर में कर लेंगे, उसके बाद से घर के आसपास अगर कहीं भी पीपल का वृक्ष है तो वहां जाकर आपको पीपल की पूजा जरूर करनी चाहिए। देखिए, पीपल की पूजा करने के लिए कोई बहुत सारी सामग्री आपको नहीं चाहिए होती है। आपको एक पात्र में थोड़ा सा कच्चा दूध लेना है, अगर आपके पास उपलब्ध हो तो। दूध ना हो तो आप सिर्फ जल भी ले सकते हैं। और अगर आपके पास गाय का कच्चा दूध हो तब तो अत्यंत ही श्रेष्ठ होगा। तो देखिए, आपको एक पात्र लेना है। सबसे पहले उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल दीजिए, उसके बाद उसमें थोड़ा सा दूध डाल दीजिए, जल से उस पात्र को भर दीजिए, उसमें आपको थोड़ा सा शक्कर डालना है। अच्छा, शक्कर ना हो तो आप बताशा डाल सकते हैं, शहद डाल सकते हैं, मतलब हमें मीठा जल पीपल की जड़ में अर्पित करना है तो कुछ भी थोड़ी सी मीठी सामग्री ज़रूर हमें जल में डालनी चाहिए। थोड़े से काले तिल डाल दीजिए और थोड़े से अक्षत डाल दीजिए। और इसके अलावा एक दीपक ले सकते हैं आप, आप चाहें तो मिट्टी का दीपक ले सकते हैं, चाहे तो आटे का दीपक बना सकते हैं, जो भी आपके पास उपलब्ध हो। अब जैसे कि दीपक के लिए बहुत सारे प्रश्न आते हैं, गोल बाती, लंबी बाती, शुद्ध घी, तिल तेल, सरसों तेल, ऐसे बहुत सारे आप लोगों के प्रश्न आते हैं। देखिए, जो भी बाती आपके पास उपलब्ध हो, गोल बाती हो तो गोल बाती का भी प्रयोग कर सकते हैं, लंबी बाती हो तो लंबी बाती का भी प्रयोग कर सकते हैं। देखिए, जब तक आप लोगों के मन में संशय नहीं होगा तब तक सामग्री से कोई बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है, इसलिए जो भी बाती आपके पास उपलब्ध हो वो बाती डाल दीजिए। शुद्ध घी हो तो शुद्ध घी का प्रयोग कर सकते हैं, चाहे तो तिल तेल का प्रयोग कर सकते हैं। और ये दोनों ही चीज़ें अगर आपके पास ना हो तो ऐसे में सरसों के तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन आज एकादशी है, अगर आप शुद्ध घी का प्रयोग करें तो सर्वाधिक श्रेष्ठ होगा। तो सुबह भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करने के बाद आप पीपल के नीचे जाएंगे, ये सभी सामग्री लेकर भगवान वृक्ष देवता को प्रणाम कीजिए, लक्ष्मी नारायण का अपने मन में ध्यान कीजिए, अपने पितरों का ध्यान कीजिए और सबसे ज़रूरी भगवान शनिदेव का ध्यान कीजिए।
इन सब का ध्यान करने के बाद आप पीपल की जड़ में जल अर्पित करेंगे। जड़ में जल अर्पित करना है, इस बात का ध्यान रखिए। और इसके बाद दीपक प्रज्वलित कर दीजिए। धूप दीप जो भी आप लेकर गए हैं सामग्री, सभी चीजें एक एक करके भगवान श्री विष्णु को अर्पित कीजिए। और हाँ, यज्ञोपवीत जरूर अर्पित कीजिए। और जैसे कि मान लीजिए आपके पास यज्ञोपवीत ना हो तो ऐसे में आप जो मौली या कलावा होता है जो हम पूजा के समय हाथ में बांधते हैं उसका प्रयोग भी कर सकते हैं। थोड़ा सा कच्चा धागा तोड़कर और भगवान को अर्पित कीजिए, मतलब पीपल की जड़ में लक्ष्मी नारायण का ध्यान करते हुए अर्पित कीजिए। और उसके बाद पीपल की सात बार परिक्रमा कर लीजिए। देखिए, पीपल की परिक्रमा आप अपनी इच्छा के अनुसार कितनी भी बार कर सकते हैं, कम से कम सात बार कर लीजिए और इससे ज़्यादा फिर ग्यारह बार या एक सौ आठ बार, ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। और शनिवार के दिन जब हम पीपल की परिक्रमा करते हैं, पीपल की पूजा करते हैं और पीपल को स्पर्श करके अपने मन की कोई भी कामना कहते हैं तो निश्चित ही हमारी मनोकामना पूर्ण होती है। तो जब आप पीपल की परिक्रमा करते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते हुए परिक्रमा कीजिए और पीपल को स्पर्श करके आपके मन में जो भी परेशानियां हैं, जितनी भी परेशानियां हैं, पीपल के वृक्ष को स्पर्श करते हुए भगवान श्री हरि विष्णु का अपने मन में ध्यान करते हुए समस्त परेशानियां वहां अपने मन में स्मरण कीजिए या फिर ऐसे आप समझ लीजिए कि आपके सामने श्री लक्ष्मी नारायण चतुर्भुज स्वरूप में खड़े हैं, साक्षात आपके सामने हैं, आप उनसे अपने मन की बात कह रहे हैं। तो ऐसे में आप अपने मन की जितनी भी बातें हैं, जैसी भी परेशानी है, जितनी भी बड़ी परेशानियां हैं, सभी परेशानियां भगवान श्री हरि विष्णु से कह डालिए और विश्वास रखिए आज के दिन जो भी आप अपनी परेशानी कहते हैं उसका निवारण भगवान श्री हरि विष्णु बहुत शीघ्र करते हैं। तो आप सच्चे मन से भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करते हुए और अपने मन की परेशानियां कह दीजिए, जो भी आपकी मनोकामना है भगवान श्री हरि विष्णु से प्रार्थना कीजिए कि आपकी मनोकामना बहुत शीघ्र पूर्ण हो। जो भी जाने अनजाने में हमसे गलतियां हुई हो, चाहे इस जन्म में या फिर पूर्व जन्म में कोई भी जाने अनजाने हमसे कोई गलत कार्य हुआ है जिसकी वजह से हम इस जन्म में दुखी हैं, उसके लिए भगवान श्री हरि विष्णु से प्रार्थना कीजिए कि समस्त प्रकार के पापों से मुक्ति मिले। देखिए, आज पापमोचनी एकादशी है, शनिवारी एकादशी है, जो कि अत्यंत ही श्रेष्ठ और दुर्लभ संयोग है। उसमें भी सर्वार्थ सिद्धि योग का होना अपने आप में अत्यंत ही श्रेष्ठ और दुर्लभ संयोग बना देता है। ऐसे में आपके मन की कोई भी परेशानी, कोई भी चिंता बहुत शीघ्र दूर होगी। बस आपके मन में ये विश्वास होना चाहिए कि जो भी आप कह रहे हैं भगवान श्री हरि विष्णु उसे सुन रहे हैं और शीघ्र ही आपको इन सभी परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। और हाँ, परिक्रमा करने के बाद, पूजा करने के बाद पीपल वृक्ष की छाया में बैठकर थोड़ी देर तक ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप जरूर कीजिए। और फिर घर में आकर भगवान श्री लक्ष्मी नारायण का ध्यान करते हुए चाहे तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं या फिर श्री सूक्त का पाठ कर सकते हैं। ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। पीपल की पूजा करने के बाद घर आकर आप ये पाठ करते हैं या नहीं करते हैं, ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है, लेकिन पीपल की पूजा जरूर कर लीजिए। अब मान लीजिए कि आपके घर के आसपास कहीं भी पीपल का वृक्ष नहीं है, तब आप ये उपाय कहाँ करेंगे?
तब आपको ये उपाय अपने घर के आसपास अगर कोई भी विष्णु मंदिर हो, जहाँ पर लक्ष्मी नारायण का मंदिर हो, राधा कृष्ण का मंदिर हो, श्री राम जी का मंदिर हो या फिर भगवान शिव का मंदिर हो, तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। इसी प्रकार से आपको जल तैयार करना है, ये जल ले जाकर शिवलिंग पर अर्पित करना है और भगवान शिव से प्रार्थना करनी है। देखिए, शिवलिंग पर प्रत्येक देवी देवता की पूजा आराधना की जा सकती है, इसलिए अगर कोई भी मंदिर आपके घर के आसपास नहीं है तो शिवालय तो जरूर होगा, तो शिवालय में जाकर भी आप ये उपाय कर सकते हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग में एकादशी है, इसका लाभ जरूर उठाइए। और हाँ, इसके अलावा भी बहुत सारे उपाय मैं आपको हमेशा ही बताती रहती हूँ, वो सारे भी आप आज जरूर कर लीजिए। जैसे कि घर में आपको हल्दी के जल का छिड़काव करना है, जल में थोड़ी सी हल्दी मिला लीजिए और पूरे घर में उस जल का छिड़काव कीजिए। घर के मुख्य द्वार पर हल्दी से स्वास्तिक जरूर बना लीजिए। और हाँ, घर के मुख्य द्वार पर आज शाम के समय कम से कम एक दीपक अवश्य प्रज्वलित कीजिए, इससे माँ लक्ष्मी का आगमन आपके घर में होगा। अपने घर में माँ लक्ष्मी और श्री हरि विष्णु की संयुक्त रूप से पूजा करके वहीं बैठकर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कीजिए और श्री सूक्त का पाठ कीजिए। इससे किसी भी प्रकार की समस्या से आपको मुक्ति मिल जाती है, चाहे धन प्राप्ति की हो, संतान प्राप्ति की हो या फिर आपके विवाह में देरी हो रही हो, कोई भी ऐसा कार्य जो बहुत समय से विलंब है, आप परेशानी में हैं, सभी प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल जाती है विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से और श्री सूक्त का पाठ करने से। अगर आपके पास समय हो तो ज़रूर कर लीजिए, अगर पढ़ नहीं पाते हैं तो मोबाइल पर चलाकर भी सुन सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज जो मैं उपाय आपको बता रही हूँ, इस उपाय को आप करके ज़रूर देखेंगे। और हाँ, आने वाली वीडियो में आप Ekadashi Vrat की कथा भी ज़रूर सुनिए। और चैत्र मास का प्रदोष व्रत कब है और मासिक शिवरात्रि का व्रत आपको कब करना है, चैत्र मास की अमावस्या कब है और नवरात्रि कब से प्रारंभ हो रही है, ये सभी जानकारी आपको आगे आने वाली वीडियो में मिलने वाली है। इसलिए चैनल से जुड़े रहिए और प्रत्येक वीडियो देखने का पूरा प्रयास कीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।